एक बेहतरीन शेफ भी बन सकती हैं। तो ज़रूर ट्राई करें एक क्विक और इजी कुकिंग टिप्स। पहला, यदि दही वाली अरबी या दही वाले आलू बना रहे हैं तो उसमें नमक अंत में मिलाएँ, जब ग्रेवी पककर गाढ़ी हो जाए। पहले नमक डालने से दही फट जाती है और सब्ज़ी में दही का स्वाद भी नहीं आता है। टिप नंबर दो, अगर कोई रायता बनाते समय उस वक्त नमक नहीं मिलाए, बल्कि सर्व करते समय नमक मिलाए। ऐसा करने से नमक पानी छोड़ देता है और रायता पतला हो जाता है। टिप नंबर तीन, सॉफ्ट इडली बनाने के लिए उड़द दाल चावल भिगोते समय उसमें आधा कप साबूदाना मिलाएँ। जब दाल चावल भीग जाए तो उसे पीस लें। चार, लाल मिर्च पाउडर को अधिक समय तक सुरक्षित रखने के लिए उसमें हींग का एक टुकड़ा डाल दें, लाल मिर्च खराब नहीं होगी। टिप नंबर पाँच, शक्कर का डिब्बा अगर गलती से खुला रह जाए तो उसमें चींटियाँ लग जाती हैं। चींटियों से बचने के लिए डिब्बे में पाँच छः लौंग डाल दें, चींटियाँ कभी नहीं आएँगी। टिप नंबर छः, मेथी कड़वी होती है, उसकी कड़वाहट को दूर करने के लिए पत्तों पर थोड़ा सा नमक छिड़क कर 15 से 20 मिनट तक रख दें, बाद में अच्छे से धोकर पकाएँ। टिप नंबर सात, चावलों को कीड़ों से बचाने के लिए उसमें नमक डालकर रखें, चावल अधिक समय तक सुरक्षित रहेंगे। टिप नंबर आठ, भिंडी काटते समय चाकू पर थोड़ा नींबू रगड़ें, ऐसा करने से चाकू और हाथ लिसलिसे नहीं होंगे। टिप नंबर नौ, पनीर को अधिक दिनों तक तरोताज़ा रखने के लिए उसे ब्लोटिंग पेपर में अच्छी तरह लपेट कर रखें। दस, लहसुन को ज़्यादा दिनों तक स्टोर करना चाहते हैं तो उसकी कलियों को छीलकर साफ़ सुथरे डिब्बे में बंद करके फ्रिज में रखें। ध्यान रखें लहसुन पानी में गीला ना हो और ना ही डिब्बे में नमी हो। ग्यारह, हरे धनिए 10 से 12 दिन तक सुरक्षित रखने के लिए सबसे पहले उसे अच्छी तरह साफ कर लें। एयर टाइट बॉक्स में साफ कपड़ा बिछाकर हरा धनिया रखकर लपेट लें। कपड़ा सारी नमी सोख लेगा। चार पाँच दिन बाद कपड़ा बदल लें, हरा धनिया ताज़ा ही रहेगा। बारह, रायते को टेस्टी बनाने के लिए उसमें कसूरी मेथी को क्रश करके डालें, उसका स्वाद डबल हो जाएगा। तेरह, कसूरी मेथी की जगह आप करी पत्ते के सूखे पत्तों का पाउडर बनाकर ही डाल सकते हैं। टिप नंबर चौदह, गुलाब जामुन बनाते मावा में मैदा की बजाय गेहूँ का आटा मिलाकर गूँथ लें, स्वाद एक जैसा ही आएगा। पंद्रह, सूप बनाते समय ब्रेड क्रूटॉन्स डालने की बजाय पनीर के क्यूब्स काटकर डालें, सूप और भी हेल्दी और टेस्टी बनेगा। सोलह।
चावलों को खुशबूदार और स्वादिष्ट बनाने के लिए बनाते समय उसमें थोड़ा सा दालचीनी पाउडर या दालचीनी का एक टुकड़ा डालें। सत्रह, ककड़ी, लौकी और बूंदी के रायते में जीरा, हींग और लाल मिर्च का तड़का लगाकर खाने से रायते का स्वाद दोगुना हो जाता है। अठारह, केक को स्पंजी बनाने के लिए बैटर में दो टीस्पून ब्रेड का चूरा मिलाएँ। उन्नीस, अक्सर मक्के की रोटी बेलते समय टूट जाती है। मक्के की रोटी टूटे नहीं, इसके लिए मक्के के आटे को चावल के माड़ से गूंथें, पानी से बिल्कुल नहीं। बीस, सूखी सब्जियों का स्वाद बढ़ाने के लिए उसमें दरदरा पीसा हुआ मूंगफली पाउडर मिलाएँ। टिप नंबर इक्कीस, तेज आँच पर सब्जी बनाते वक्त अक्सर नीचे जल जाती है। ऐसे में सब्जी में दो टीस्पून दही मिलाएँ। दही मिलाने से सब्जी ने जलने का स्वाद नहीं आएगा। टिप नंबर बाईस, सब्जियों को उबालते समय उसका रंग बदल जाता है, अतः उबलते समय उसमें थोड़ा सा नमक मिला दें, रंग नेचुरल ही रहेगा। टिप नंबर तेईस, पकौड़े या पूड़ी बनाते समय तेल में एक दो बूंदे वाइट विनेगर की मिलाएँ। पकौड़ों और पूड़ी का कलर और टेस्ट ज्यों का त्यों ही रहेगा। चौबीस, पकौड़ों को कुरकुरे बनाने के लिए उसमें घोल में चुटकी भर अरारोट और दो टीस्पून गर्म तेल मिलाएँ। पच्चीस, खीर के लिए यदि बादाम भिगोना भूल गए हो तो एक कप गर्म पानी में बादाम को तीस मिनट तक भिगोकर रखें, छिलका आसानी से निकल जाएगा। छब्बीस, हरी मटर को ज़्यादा दिनों तक फ्रेश रखने के लिए उसको छीलकर जिप लॉक बैग में डालकर फ्रीजर में रखें। सत्ताईस, सब्जियाँ पकाते समय उसका कलर नेचुरल बना रहे, इसके लिए पकाते समय सब्जियों में चुटकी भर शक्कर मिलाएँ, उसका कलर नेचुरल ही रहेगा। अट्ठाईस, सादा पराठे को कुरकुरा बनाने के लिए आटा गूंथते वक्त उसमें एक उबला आलू मैक्स करके डालें, क्रिस्पी होने के साथ साथ टेस्टी भी बनेगा। उनतीस, स्वादिष्ट पराठों का मज़ा लेना चाहते हैं तो पराठों को तेल या देसी घी में बनाने की बजाय बटर लगाकर सेकें। तीस, भिंडी की ज़्यादा दिनों तक फ्रेश रखने के लिए पहले उसे धोकर सुखा लें, फिर उसमें सरसों का तेल लगाकर रखें। इकतीस, टेस्टी कढ़ी का मज़ा लेना चाहते हैं तो उसे उबाल आने तक लगातार चलाते रहें। ध्यान रहे उबाल गिरना नहीं चाहिए। उबाल आने के बाद धीमी आंच पर पकाएं।
बत्तीस, यदि आप किशमिश को दो तीन महीने तक सुरक्षित रखना चाहते हैं तो उसे किसी एयर टाइट डिब्बे में भरकर फ्रिज में रखें। जब भी खीर, हलवे या स्वीट डिश में डालना हो तो डालने से पहले पंद्रह मिनट गुनगुने पानी में डुबोकर रखें। बाद में साफ कपड़े से पोंछ लें। दस मिनट तक सूखने दें। प्लीज़ वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आगे की वीडियो देखने के लिए पार्ट टू देखें।